हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका Medicaldost और हमारे इस Medicaldost चैनल में आप सभी लोगों का एक बार से फिर से स्वागत है। तो चलिए दोस्तों, नए वीडियो की तरफ बढ़ते हैं और जानते हैं उस वीडियो के बारे में सब कुछ। तो वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक कर दें, दोस्तों में शेयर कर दें और इसी तरह की और भी वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। हेलो दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे MacDFSSyrupBenefitsHindi के बारे में। हम बताएंगे MacDFSSyrupBenefitsHindi किन कंडीशन में बच्चों को दिया जाता है, इसका सही डोज क्या होता है, ये किस कंपनी द्वारा मार्केट में बेचा जाता है, इसकी प्राइस क्या होती है और इसका कंपोजिशन क्या होता है। दोस्तों जानेंगे सब कुछ इस वीडियो में, तो उसके लिए वीडियो में बने रहें। दोस्तों MacDFSSyrupBenefitsHindi कुछ इस तरह के कागज़ के कॉटन बॉक्स में आता है, जिसमें 60 एम एल दवा देखने को मिलती है, जिसे बनाती है मैकलियार्ड्स फार्मास्यूटिकल्स लिमिटेड कंपनी, जो कि काफ़ी जानी मानी कंपनी है। इसके कंपोजिशन पे नज़र डालें तो इसमें एच फाइव एम एल कंटेंट देखने को मिलता है। इसमें Simethicone 40 एम जी देखने को मिलता है। Dill Oil इसमें जीरो दशमलव जीरो टू फाइव एम एल देखने को मिलता है। Fennel Oil इसमें जीरो दशमलव जीरो जीरो तीन पाँच एम एल देखने को मिलता है। यानी कि इस तरह के बेहतरीन साल्ट को डालकर MacDFSSyrupBenefitsHindi को बनाया गया है, जिसकी प्राइस की बात करें तो ये लगभग आपको, अ, 70 से 80 रुपये में आपके नज़दीकी मेडिकल स्टोर पे ये आसानी से मिल जाता है। दोस्तों इसके फ़ायदे की बात करें तो ये ख़ास तौर से 6 महीने से ऊपर के बच्चों में इसका इस्तेमाल किया जाता है और 4 या 5 साल तक के बच्चों में दे सकते हैं। दोस्तों इसके निम्न फ़ायदे हैं। ये ख़ास तौर से बच्चों के लिए एब्डोमिनल पेन की समस्या हो तो उन कंडीशन में बच्चों को दिया जाता है। यानी कि अगर बच्चों को पेट में काफ़ी तेज़ दर्द होता हो तो उन कंडीशन में इस मेडिसिन का काफ़ी अच्छा रोल देखा गया है। साथ ही दोस्तों अगर पे-, बच्चों के पेट में गैस की समस्या होती है तब भी हम इस सिरप को दे सकते हैं। अक्सर दोस्तों गैस ज़्यादा बनने की वजह से ही बच्चों के पेट में दर्द की शिकायत देखने को मिलती है। तो ये सिरप जो है दर्द और गैस दोनों तरह की समस्याओं को ठीक करने में अच्छा काम करता है। साथ ही दोस्तों अगर बच्चों का पेट फूला फूला सा रहता है, पेट में गुड़गुड़ की आवाज़ आती है, तो उन कंडीशन में भी इस ड्रॉप, अ, सिरप को दिया जाता है। या फिर बच्चों का डाइजेशन प्रक्रिया ख़राब हो गया है, उन्हें अच्छी भूख नहीं लगती, थोड़ा सा भी खाते हैं तो फ़ौरन जो है पेट फूल जाता है, गैस काफ़ी ज़्यादा बनने लगता है, तो उन कंडीशन में भी इस ड्रॉप का इस्तेमाल किया जाता है। साथ ही दोस्तों कुछ बच्चों में आप इस तरह से देखने को आपको मिलेगा कि उन्हें कॉन्स्टिपेशन यानी कि कब्जियत की शिकायत काफ़ी ज़्यादा होती है, जिसके चलते वो लैटरिन जो है तीन दिन या चार दिन या पाँच दिन में एक बार करते हैं और इन तरह के बच्चों में पेट ना साफ होने की वजह से गैस की समस्या काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलती है। जब जो भी खाते पीते हैं वो पेट में पचता है, पचने के बाद जो है आंतों में जो है इकट्ठा हो जाता है मल और बाहर नहीं निकल पाता, जिसके चलते उनके पेट में सड़न स्टार्ट हो जाती है और काफ़ी तेज़ दर्द या गैस की समस्या देखने को मिलती है। तो इन तरह की समस्याओं में ये Mac Mac D F S syrup काफ़ी अच्छा रोल निभाता है। साथ ही दोस्तों, अगर किसी बच्चे को बार बार मतली जैसा आता है, उल्टी होता है, तो उन कंडीशन में भी दे सकते हैं, क्योंकि मतली या उल्टी आना गैस की समस्या की वजह से ही होता है, तो उन कंडीशन में भी इस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ ही दोस्तों, बहुत से बच्चों में दस्त यानी कि बार बार पतली दस्त होती है, दिन भर में आठ बार, दस बार, पंद्रह बार, तो उनके पेट में ज़्यादा दस्त होने की वजह से उनके पेट में काफ़ी ज़्यादा गैस बनने लगता है और पेट में ऐंठन मरोड़ की शिकायत हो जाती है, तो उन कंडीशन में भी इस ड्रॉप का, इस सिरप का इस्तेमाल किया जाता है। साथ ही दोस्तों, कुछ बच्चों में खूनी पेचिस की शिकायत हो जाती है या फिर सफ़ेद पेचिस की शिकायत हो जाती है, तो इन तरह के बच्चों में भी ऐंठन मरोड़ पेट में काफ़ी ज़्यादा होता है और गैस भी काफ़ी ज़्यादा बनता है और कई बार उन्हें उल्टी जैसा भी होने लगता है, तो उन तरह की समस्याओं को भी ये MacDFSSyrupB काफ़ी शानदार तरीके से ठीक कर देता है। साथ ही दोस्तों, कुछ बच्चों में आ, कोई हैवी एंटीबायोटिक चलता है या कोई स्टेरॉइड चलता है और हैवी एंटीबायोटिक या स्टेरॉइड की वजह से भी बच्चों में गैस की समस्या काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलती है, तो उन कंडीशन में अगर हम किसी भी हैवी एंटीबायोटिक या स्टेरॉइड के साथ इस दवा को देते हैं तो उन्हें गैस की समस्या देखने को नहीं मिलती। दोस्तों, ये एक एलोपैथिक ड्रग है, इसलिए इसे कभी भी इस्तेमाल अपने बच्चों को कराना हो तो एक बार अपने नज़दीकी डॉक्टर से सलाह लेने के बाद ही इसका इस्तेमाल करें। दोस्तों, इसके कुछ फ़ायदे इस पे मेंशन किए गए हैं, जैसे कि reduce flu flatulence, abdominal abdominal bloating या एब्डोमिनल कोलिक पेन में काफ़ी अच्छा ये काम करता है और काफ़ी इफ़ेक्टिव सिरप है। अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं तो आप इस दवा को ज़रूर रखें, क्योंकि रात के समय बच्चों के पेट में दर्द होना या फिर दिन के समय पेट में दर्द होने पर आप दर्द या गैस की समस्या होने पर इस दवा को देकर इन तरह की समस्याओं से छुटकारा पा सकते हैं। अगर इस दवा के देने के बाद भी समस्या ठीक नहीं होती तो आप अपने नज़दीकी किसी अच्छे डॉक्टर को दिखाकर अपनी समस्या को ठीक करा सकते हैं।
साइड इफ़ेक्ट की डोज की बात करें तो दोस्तों इसका निम्न डोज है। इसे जो है छः महीने से ऊपर और तीन या चार या पाँच साल तक के बच्चों में इस ड्रॉप को दे सकते हैं या आठ साल के बच्चों में भी दे सकते हैं, अच्छा काम करता है। और डोज की बात करें तो ये जो है छः महीने से लेकर बारह महीने के बच्चों में ढाई से तीन एम एल दिन भर में तीन बार दे सकते हैं। यही बच्चा अगर बारह महीने से ऊपर दो या तीन साल का है तो उसे पाँच एम एल दिन भर में तीन बार दे सकते हैं। और यही बच्चा अगर पाँच साल से ऊपर सात साल आठ साल का है तो उसे भी छः से सात एम एल दिन भर में तीन बार दे सकते हैं। साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो दोस्तों इसका कुछ भी साइड इफ़ेक्ट देखने को नहीं मिलता। अगर कुछ इसके पिलाने से साइड इफ़ेक्ट होता है तो आप अपने नज़दीकी डॉक्टर से ज़रूर जाके तुरंत मिलें। और इस बॉटल को कभी भी पिलाना हो तो शेक वेल बिफोर यूज़, यानी कि बच्चे बॉटल को अच्छी तरह से हिलाने के बाद ही इस दवा के इस्तेमाल करें। और इस्तेमाल करने के बाद इसके कैप को टाइटली बंद करें ताकि इसमें एयर ना जाए और ये दवा ख़राब ना हो। और इस बॉटल को और इस पैक को अगर आप खोल देते हैं तो एक महीने तक, जिस दिन से खोलते हैं उसके एक महीने के अंदर आपको इस दवा को पिलाना होता है, उसके बाद ये दवा ख़राब हो जाती है। तो ये था दोस्तों MacDFS syrup के बारे में सब कुछ। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा। तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें और इसी तरह की और भी वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें।